अगर थेवरी और प्रैक्टिकल अच्छे से रेड़ी करोगे तो एक्जाम में बहुत अच्छे नंबर से पास हो जाओगे अजे, तुम दिखाओ करन तुमारा वरो, तुम दिखाओ आप लोगों का हो गया, अब हम कल मिलते हैं ओको मैडम, होमवर्क पूरा करके आना ओके, अच्छा, तुम रुको हाँ, तांकियू मैम क्या बात है, आज तो बहुम लग रही है, अज तो बहुम लग रही है अले जाओ यार, उलाने दो हाँ, हाँ, पुर्ण। हाँ, क्या है ये, ये क्या वाईवरेट हो रहे है ? अरे फोन बज रहा है मेरा भाईया का फुर है हलो हलो जनवी तुम जल्दी घर आजाओ प्लीज क्या हुआ भाईया परिशान दिख रहे हो मैं सब कुछ बता दूंगा पहले तुम घर आओ अच्छा चीक है मैं आती हो क्या हुआ जनवी मुझे घर जाना पड़ेगा कुछ प्रॉल्म है क्या मैं भी अपना ख्यार रखना जी आप कौन मैं इनके अंगा सिस्टर जान भी अभी कहां थी हैं मैं अपने फ्रेंड के घर पे थी हुआ हम हावादार एम्बॉलेंस बलाओ बोड़ी को पॉस्ट मानग बली बेजो और इन सभी लोगों की लास्ट तीन महीने की कॉल डिटेल्स निक है थैंक यू कि दिखाओ मुझे ऐसा सॉल्व करते हैं यह सब क्या है तुम्हें कुछ भी नहीं आता हूं यहां देखो इसको ऐसे सॉल्व करते हैं अब तुम यह कोश्टन सॉल्व करो ठीक है अब तुम्हें कि अब तुम्हें अब तुम्हें कि लुटेजिए लुटेए लुटेरी तक रॉटेए लुटेए लुटेफिए के लुटेश को बासे हैं झाल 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 वरुण वरुण उठो और आप तुम यहाँ से जाओ मेरे हस्बेंड और ननन दोनों आने वाले होंगे पहाँए आओषल तो पर दो यहाँ था रहाँ इसे मेरे मेरे हमेर ननन यहाँ इसे पुलए यहाँ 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 आप्य। कि आ रही हूं हाई भाबी हाई कैसे हो आप मैं ठीक हूं जानवी तुम्हारा बैग कविदा में फ्रेश हो गया तो हम हम और बताओ मैं क्या बताओं तू बता भाबी हाँ मैं बस अभी निकली रही हूं हाँ भाबी मैं उपर फ्रेश होने जा रही हूं अरे जानवी खाना खाकर तो जाना अरे मैं बहार से खालूंगे कविता? हाँ आई कविता? आ रही हूँ, आ गई क्यों चिला रहे हो बाबा? किसकी बेल्ट है ये? कौन आया था मेरे बीचे यहाँ पर रंग रहे लें मनाने? छी, आप मुझे पर शक कर रहे हो मुझे आप से ये उमीद नहीं थी कि आप मुझे पर शक करोगे तो फिर ये बेल्ट किसकी है? सच बताओ! अब मैं कवर्ण में से पुराने कपड़े निकाल रही थी फेकने के लिए तो ये उसे में था और मैं जल्दवाजी में फेकना बोल गई हाँ सॉरी कहते है कोई हसीना जब रूठ जाती है तो है तो और भी हसीन हो जाती है वर्ण तुम तो मुझसे बात ही मत करो जब से होस्टेल गई हो बूली गए मुझे है ना? बूल गई होती तो तुम से मिलने थोड़ी ना आती आज मिलने आई हो वो भी चार महीने बाद अरे बाबा आपको पता है ना अगले महीने मेरे फाइनल एकजाम है और उसके बाद तो मुझे घर आई जाना है फिर मैं आपसे रोज मिलने आया करूँगी तुम तो चुपी रहो जूटी कहीं की सच्ची में मम्मी कसम अच्छा मम्मी से याद आया मम्मी पापा कहा है वो लोग कुछ दिनों के लिए बाहर गया है अगले हफते आएंगे मेला बाबु को अच्छा है किसने माला में बाबु को माला किसने माला का माला याँ माला याँ मारा मत कर मत कर मत कर मसनी मत कर चश्मा दे मेरा बहन दे दोंगी यार तुम कितने अच्छे हो है न बस यार ओपर वाले की महरबानी अच्छा एक बात पुछो पुछो तुम मुझे कभी चीट तो नहीं करोगे न मुझे कभी छोड़के तो नहीं जाओगे न काँ गोगे बोलू न नहीं कभी नहीं अच्छा एक बात बताओं आपको पते मैं अच्छा बहुत प्यार करती है क्या हुआ क्या हुआ आरे कुछ नहीं चलो चले चलो यह फोन पिकप क्यों नहीं कर रहा है पिकप दा फोन फोन पिक करो वरून फोन उठाओ सुनो ना आज में ज़्यादा देने रुख सकती जानवी एक इंपोर्टेंट कॉल आ गया है रिसीब कर लो तुम वेट करो मैं आता हूँ मेरा फोन क्यों नहीं पिक कर रहे हो इतने दिनों से देखिए अब मैं ये सब और नहीं कर सकता मैं किसी और से प्यार करता हूँ वरून अब मैं उसे और चिट नहीं कर सकता हमारे बीच में जो भी कुछ हुआ है उसे आप भूल जाएए बस वरून मेरी बात सुनो वरून वरून ये फूल बिल्कुल तुम्हारी तरह प्यार है तुम्हें इतने अपसेट क्यों दिख रहे हो अपसेट थोड़ा मूड खराब है यार मूड खराब है चलो तुम आज ऐसा करो तुम आज मेरे घर चलो मैं तुम्हें अपने भाईया भावे से मिलवाती हूँ और तुम्हारा मूड भी ठीक हो चाहेगा अरे नहीं यार आज नहीं फिर कभी बोला न चलो अरे चलो, तुम सुनोगी नहीं न? नहीं तुम मुझे यहाँ कहां लेके आई हो और यह किसका घर है तुम सच में पागल हो क्या मैं तुम्हें अपने घरी तो लेके आऊंगी यह मेरा घर है रुको मैं अभी भावी को बिलाती हूँ भावी आव ना भावी आवी भावी ओके भावी वारुन वारुन यह मेरी भावी है नमस्ते नमस्ते चलो अंदर चलो मैं तुम लोगों के लिए नाश्ता बनाती हूँ चलो हाई जन्री हाई भीया मैं दो दिन के लिए इंदूर जा रहा हूँ दो दिन के बाद आके मिलता हूँ ओके भीया यह कौन है भाईया यह मेरा फ्रेंड है अरुन वो शर्मा अंटे के पास ना कुछ सामान छोड़ गया है तो लादोगी अर्जेंट है ओके भाईया सुना ना मैं भी निकलता हूँ मुझे वो कुछ काम है अरे बाबर रुको ना मैं जाता हूँ ना अरे चलो ना बैठो ना जान में दो मिनट में आ जाएगी मैं यू गई और यू आई हाँ चलो ना भाबी में आती हो ओके वरुन मुझसे कोई गलती हो गई है क्या तुम मुझसे इतना दूर-दूर क्यों रहते हो मेरे फिगर में कोई कमी है तुम मुझे इग्णॉर क्यों करते हो मुझे इग्णॉर मत किया करो प्लीज देखिए मैडम मैं जान मी से बहुत प्यार करता हूं मैं उसे और चीट नहीं कर सकता आपके और हमारे बीच में जो भी कुछ हुआ उसे अब भूल जाएए प्लीज अच्छा तो तुम जान मी से इतना प्यार करते हो चलो ठीक है फेर तो जान मी को यह दिखाना ही पड़ेगा अगर तुम चाहते हो कि जान मी को इस बात की खबर न पड़े तो तुम मुझे भी प्यार कर जैसे पहले करते थी वरुन वरुन रुको वरुन यह सब तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा आपको जो करना है किजिए वरुन तुम पागल हो गयो क्या मैं तुम्हारे घर वालों को बता दूंगी और जान भी को भी मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं आपको जो करना किजिए वरुन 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 क्या हुआ क्या हुआ अकीला पंसा फीर हो रहा था और भावी की भी आदारी थी इसलिए इस वक्त बुला लिया बैठो भईया कहा है भईया अंदर रूम में आफिस का काम कर रहा है लिसन बी रिलाक्स ओहो मिस्टर वरुन आप यहीं पर हो यू आर अंदर अरेस्ट मैंने क्या है मैंसिस कवीता का मर्डर नहीं मैंने उनको नहीं मारा है इंस्पेक्टर साब आपको जुरूर कोई गलत फेमी हुए हमारे पास पूरे सबूत है वरुन का आपकी भावी कवीता के साथ अवे संबन था अफेयर था और वरुन उस अफेयर को खतम करना चाहता था लेकिन आपकी भावी ने एक एमेमेज के जरीए इनको ब्लैकमेल किया और इन्हें वो रिलेशन खतम नहीं करने दिया और फिर उसदिन वरुन और कवीता में लडाई होए वरुन ने कवीता का मैंडर कर दिया कवीता की बॉडी के पास से वरुन के गौगल्स और परस मिला है और मोबाल से ममस मिला है पांडे ले चलो वरुन को इस्पेक्टर साब, वरुने भावी को ने मारा है, भावी को मैंने मारा है, वाट, क्या? खां, उस दिन जब मैं घर पर आई, वरुन, तुम पागल हो गयों क्या? मैं तुम्हारे घर वालो को बता दूगी और जानवी को भी, मैं तुम्हें आपको छोग करना किजिए वारुन भाबी आपको ज़रा भी शरम नहीं आती है ना जानवी जानवी तुम वारुन को जानती नहीं हो वो मेरे साथ जोर जबर्दस्ती करने के कोशिश कर रहा था और वो एक नंबर का आयाश है पता नहीं उसके इतनी ओरतों के साथ ना जायस संबंध है अच्छा जैसे आपके साथ जानवी तुम अपने भावी को तपड मार रही हो भावी को नहीं एक आयाश ओरत को जो भी इसमों सिर्फ मेरा है समझे अच्छा पंदे लेचलो इने भी एक मिनिट इस्पेक्टर साथ जी बोलिये मेरे बेवी कविता का खून इन दोनों नहीं बलकि मैंने किया है क्या भोल रहे हैं हूं उस दिन जब मैं बाहर गया था मैं एक इंपोर्डेंट फाइल घर भोल गया था कविता ईज़स्ब अँग अँग हुआ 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 है मेच्छा राजेश आपको भी हमारे साथ चलना होगा पांडे इन तीनों को ले चलो थाने चलिए पांडे इन तीनों को ले चलो थाने चलिए